हेलो दोस्तों, मैं पूजा और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की रेसिपी है Egg bolls करी। अंडा खाना तो सभी को बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आज मैं अंडे की एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। मैंने इसे नए तरीके से बनाया है अंडा करी। तो ये आपको अंडा करी बहुत ही पसंद आने वाला है और मैंने इसे बिल्कुल नए तरीके से बनाया है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए रेसिपी को हम शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ अंडे इस बाउल में फोड़ कर डाल रही हूँ। मैंने पाँच अंडे लिए हैं। तो अब हम इन्हें अच्छे से फेंट लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, नमक हम डालेंगे स्वाद अनुसार। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से फेंट लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पत्ता। अब इसे भी अच्छे से हम चला लेंगे। अब मैं यहाँ ले रही हूँ अपे पैन। इसमें मैंने थोड़ा तेल इस तरीके से ग्रीस कर लिया है, क्योंकि हमें अंडा का बॉल्स बनाना है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा अंडा करके इसमें डालेंगे। देखिए इस तरीके से। अब हम इसे पलट लेंगे। अब फोक की सहायता से आप इसे पलट लें। ये अंडे की सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार लगता है खाने में, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए मैंने सारे सारे को अंडे को पलट लिए और दोनों तरफ से लाल हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। देखिए फूले फूले Egg bolls बने हैं। तो इसी तरीके से सारे Egg bolls हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने सारा बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम मसाले देख लेते हैं। तो मैं यहाँ कद्दूकस किया हुआ एक कटोरी प्याज ले रही हूँ, एक कटोरी टमाटर बारीक कटा हुआ, लहसुन अदरक का पेस्ट, नमक हम स्वाद अनुसार इस्तेमाल करेंगे। एग करी बनाने के लिए हम मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। मसाले मैंने लिए हैं एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा और एक सूखी मिर्च, एक चम्मच चिकन मसाला, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। तो चलिए हम ग्रेवी बनाना तैयार करते हैं। तो मैं यहाँ एक सूखी मिर्च और जीरा इसमें तेल में डाल रही हूँ। एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची का टुकड़ा, एक जावित्री और छोटी इलायची का टुकड़ा। थोड़ा इसे लाल होने देंगे हम। अब हम इसमें कद्दूकस किया हुआ प्याज डालेंगे। आप चाहें तो प्याज को बारीक भी काट सकते हैं, लेकिन मैंने इसे कद्दूकस किया है। तो प्याज को हम थोड़ा लाल होने देंगे। अब हम इसमें टमाटर को ऐड करेंगे, लहसुन अदरक का पेस्ट, नमक हम डालेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से गल जाए। तो इसे ढककर हम एक से दो मिनट के लिए पकने देंगे। तो देखिए एक से दो मिनट हमारा हो गया है और प्याज टमाटर भी अच्छे से लाल हो गए हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड करते हैं, जो भी मसाले हमने निकाले थे। अच्छे से इसे हम चला लेंगे। मैं यहाँ आधा कप पानी डाल रही हूँ ताकि मसाले अच्छे से भुन जाए। तो मसाले को हमें तब तक पकाना है जब तक इसमें से तेल बाहर ना आ जाए। अब अब इसे ढककर दो मिनट के लिए रख देंगे। तो देखिए हमारा तेल मसाले में से ऊपर आ चुका है और मसाला भी हमारा अच्छा लाल हो गया है। अच्छे से इसे हम चला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे पानी। आप अपने हिसाब से से पानी डालिएगा ताकि आपको ग्रेवी कितनी रखनी है। मैं यहाँ आधा आधा ग्लास पानी डाल रही हूँ। मैं नमक और ऐड करूँगी थोड़ा। तो आप देख रहे होंगे ग्रेवी में उबाल भी आ रहा है, तो थोड़ा उबाल आने दें यहाँ पर। तो देखिए अब हम इसमें डालेंगे Egg bolls.
अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला जो हमने साइड में रखा था। इसे भी अच्छे से हम चला लेंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं कटा हुआ बारीक धनिया। इसे ढककर हम एक से दो मिनट के लिए पकने देंगे। तो देखिए, दो मिनट हमारा हो गया है और Egg bolls करी बनकर भी हमारा तैयार हो गया है। ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही खाने में टेस्टी बनता है। आप इसे रोटी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं या सिंपल राइस के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो चलिए अब इसकी हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो देखिए, Egg bolls करी बनकर तैयार है, बिल्कुल नई रेसिपी, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू.